हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, एक बार फिर से हम चलेंगे हमारे W3Schools में और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL functions, MySQL string functions हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। MySQL numeric functions भी हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। MySQL MySQL date functions भी हम कवर कर चुके हैं और अभी हम देख रहे हैं MySQL advanced functions. और इसी लाइन में कवर करते करते हम पहुंच चुके हैं डेटाबेस फंक्शन के ऊपर। इस वीडियो में हम देखेंगे if function क्या है, MySQL if function. देखते हैं इसको अच्छे से डिटेल में, डेफिनेशन देखते हैं। सबसे पहले if function returns a value if a condition is true और another value if the condition is false. जाहिर सी बात है ये क्या है, कंडीशनल है, ठीक है। कंडीशन के हिसाब से मीन्स अगर कोई वैल्यू को रिटर्न किया जाएगा, अगर वो कंडीशन ट्रू होगी तो वो वैल्यू आएगी, अगर दूसरी वैल्यू आएगी अगर वो कंडीशन फॉल्स होगी, ठीक है। सिंटेक्स देखते हैं, ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। If function parenthesis लगाएंगे या उसके बाद लगानी है हमें condition, as a parameter pass करेंगे, कॉमा लगाएंगे, वैल्यू if true, अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तो हमारी ये वैल्यू आ जाएगी, अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई तो हमारी वैल्यू ये आ जाएगी, ठीक है, वैल्यू if false और पैरेंथेसिस क्लोज। ये क्या है, सिंटेक्स if function का। पैरामीटर्स वैल्यूज देखिए, पैरामीटर में पहली क्या है, कंडीशन है जो हमें डालनी है, वो वैल्यू के ऊपर चेक करना है कि क्या हमें वैल्यू मिलेगी, क्या कंडीशन रहेगी, ठीक है। तो इस कंडीशन के ऊपर ही हमें क्या वैल्यू मिलनी है। वैल्यू if true, यहाँ पे हम वो वैल्यू डालेंगे जब कंडीशन ट्रू हो जाएगी। वैल्यू if false, अगर कंडीशन फॉल्स हो गई तो हमें क्या वैल्यू आनी चाहिए वो हम यहाँ सेकंड पैरामीटर में लिख देंगे, ठीक है। यही क्या था, पैरामीटर्स वैल्यू था। एग्जाम्पल देखते हैं, चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जानी है। एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे इन्होंने क्या लगाया है, if function लगाया है, क्या 500 छोटा है 1000 से, और हमारी ये क्या है, वैल्यू 1 है और ये वैल्यू 2 है, ये हमारी कंडीशनल पैरामीटर थी, ठीक है। अगर ये ट्रू है, ये कंडीशन है, मान लो ये ट्रू है तो ट्रू होगा तो पहले आएगा, अगर ये फॉल्स है तो दूसरी आनी है। तो 500 क्या 1000 से कम है, जाहिर सी बात है 500 छोटा है, और छोटा है इसका मतलब ये कंडीशन सही है, सही तो इसका मतलब क्या आना है, यस आएगा, ठीक है। देखो यस आ गया। और देखते हैं आगे इन्होंने क्या एग्जाम्पल दे रखा है। अब ये देखो 500 छोटा है तो क्या आना चाहिए, 5 आना चाहिए, कंडीशन ट्रू then 5। और, और देखते हैं इन्होंने क्या दिखाया, टेस्ट करो ट्रू दो स्ट्रिंग्स को are the same, return yes और नहीं तो नो, ठीक है। अभी देखो इन्होंने क्या लगाया है, ये फंक्शन देखते हैं, S T R C M P function, ये फंक्शन मैं आप लोगों को ऑलरेडी कहाँ पढ़ा चुका हूँ, स्ट्रिंग फंक्शंस के अंदर। तो ये स्ट्रिंग फंक्शन है, तो ये दोनों क्या होंगे आपस में कंपेयर करेगा इसको, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट कहाँ से करता था वो, पहले क्या लेटर से, और ये पहले लेटर की लड़ाई हो गई यहाँ पे, और यहाँ लड़ाई होने के बाद क्या करते थे हम, यहाँ पे जो एच है उसकी वैल्यू डोमिनेट करेगा इसके ऊपर। तो मीन्स अगर स्ट्रिंग वन बड़ी है स्ट्रिंग टू से तो हमें रिटर्न में क्या मिलेगा, तो यहाँ पे हमें क्या मिलता था, माइनस वन, जीरो और वन मिलता था। तो इसका मतलब हमारी स्ट्रिंग वन बड़ी है तो हमें क्या मिलना है, वन मिलना है। तो इस फंक्शन से तो हमें मिल गया वन, और वन क्या जीरो के बराबर है, नहीं, तो इसका मतलब ये फॉल्स है। तो फॉल्स है तो इसका मतलब येस वाली स्टेटमेंट नहीं आएगी, क्योंकि ये ये स्टेट कंडीशन क्या होगी हमारी, फॉल्स हो गई। तो इसका मतलब हमें क्या मिलना चाहिए आंसर में, नो मिलना चाहिए, ठीक है। अगर कोई S T R M P function भूल चुका है तो मैं एक बार उसके लिए ये दिखा देता हूँ। यहाँ पे होगा हमारा S T R C M P function, हाँ ये रहा, ये देख लो एक बार, इसी वीडियो में आपको चीज़ें दिख जाएंगी। देखो यहाँ पे लगाया था हमने इस एग्जाम्पल पे, ठीक है। और अगर क्या होता है, स्ट्रिंग वन स्ट्रिंग टू होता है, तो अगर दोनों बिल्कुल बराबर हैं तो ज़ीरो मिलता है। अगर स्ट्रिंग वन छोटी है स्ट्रिंग टू से तो माइनस वन मिलेगा, और स्ट्रिंग वन बड़ी है स्ट्रिंग टू से तो हमें वन मिलता है। तो इसी हिसाब से हमें क्या मिल गया था इस एग्जाम्पल में। एक और एग्जाम्पल देखते हैं क्या बोलता था ये। इन्होंने लगाया है ऑर्डर डिटेल्स के ऊपर, ठीक है। ये माई SQL डेटाबेस है जो W3Schools ने डिजाइन किया है। तो यहाँ पे क्या आना है, तीन कॉलम हमें मिल जाने हैं। क्वांटिटी चेक कर रहा है वो, कंडीशन अगर क्वांटिटी की ज़्यादा है तो ये वाला आ जाएगा, अगर कम है तो ये वाला आ जाएगा। तो उसी साइड उसी टेबल में चीज़ें हमें पता चलती जाएंगी। तो देखो क्या क्वांटिटी बारह से, देखो बारह है और ये बारह क्या दस से ज़्यादा है, दस से ज़्यादा में कंडीशन ट्रू तो मोर आ गया। आगे देखते हैं दस कम है तो क्या आ गया, लेस आ गया। ये देखो पाँच है, लेस आ जाएगा, ठीक है। इस हिसाब से हमारे पास क्या आ गया, IF function है। और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना हो सकता है शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।